सभी धर्मों की स्त्रियाँ दुपट्टा या साड़ी के पल्लू से अपना सिर ढककर रखती हैं। सिर ढककर रखना सम्मान का सूचक भी माना जाता है। इसके वैज्ञानिक और धार्मिक दोनों ही कारण हैं। सिर मनुष्य के अंगों में सबसे संवेदनशील स्थान होता है। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि अलग-अलग धर्मों में हमें सर को ढक कर रखने की प्रथाएँ देखने को मिलती हैं, लेकिन सर क्यों ढका जाता है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि हमारे साथ वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Daivik Guru पर। सर क्यों ढका जाता है, इसको लेकर सभी धर्मों में अलग-अलग विचार और परंपराएं हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं हमारे धर्म Hindu सनातन धर्म के बारे में। Hindu सनातन धर्म के दृष्टिकोण से सर को ढकने के पीछे के कई कारण हैं। Hindu सनातन धर्म में ब्रह्मरंध्र सिर के बीचों बीच स्थित माना जाता है। मौसम के मामूली से परिवर्तन के दुष्प्रभाव ब्रह्मरंध्र के भाग से शरीर के अन्य अंगों में आते हैं। इसके अलावा आकाशीय विद्युतीय तरंगे खुले सिर वाले व्यक्तियों के भीतर प्रवेश कर क्रोध, सिर दर्द, आंखों में कमजोरी आदि रोगों को जन्म देती हैं। सिर के बालों में रोग फैलाने वाले कीटाणु आसानी से चिपक जाते हैं, क्योंकि बालों की चुंबकीय शक्ति उन्हें अपनी ओर आकर्षित करती है। रोग फैलाने वाले यह कीटाणु बालों से शरीर के भीतर प्रवेश कर जाते हैं, जिससे व्यक्ति रोगी बन जाता है। इसी कारण सिर और बालों को जहां तक हो सके ढककर रखना हमारी परंपरा में शामिल रहा है। साफ पगड़ी और अन्य साधनों से सिर ढकने पर कान भी ढक जाते हैं, जिससे ठंडी और गर्म हवा कान के अंदर शरीर में प्रवेश नहीं कर पाती है और कई रोगों से इससे हमारा बचाव भी होता है। सिर ढकने से आज का जो सबसे गंभीर रोग है वह है गंजापन, बाल झड़ना, रूसी इत्यादि, जिससे बचा जा सकता है। आज भी Hindu धर्म में परिवार में किसी की मृत्यु पर उसके संबंधियों का मुंडन किया जाता है, जिससे कि मृतक शरीर से निकलने वाले रोगाणु जो उनके बालों में चिपके रहते हैं वह नष्ट हो जाएं। स्त्रियां बालों को पल्लू से ढके रहती हैं, इसलिए वह रोगाणु से बच पाती हैं। नवजात शिशु का भी पहले ही वर्ष में इसलिए मुंडन किया जाता है जिससे कि गर्भ के अंदर की जो गंदगी है उसके बालों में चिपकी है वह निकल जाए। मुंडन की यह प्रक्रिया अलग-अलग धर्मों में किसी न किसी रूप में आपको देखने और सुनने को मिल जाती है। पौराणिक कथाओं की भी माने तो नायक, उपनायक और खलनायक भी सिर को ढकने के लिए मुकुट पहना करते थे। यही कारण है कि हमारी परंपरा में सिर को ढकना वह स्त्री और पुरुष सभी के लिए आवश्यक माना गया था। इसके बाद धीरे धीरे समाज की यह परंपरा बड़े लोगों को या भगवान को सम्मान देने का एक तरीका बन गई। साथ ही इसका एक कारण यह भी है कि सिर के मध्य में सहस्त्रार चक्र होता है। पूजा के समय इसे ढककर रखने से मन एकाग्र बना रहता है, इसलिए नग्न सिर भगवान के समक्ष जाना ठीक नहीं माना जाता। कि जिसका हम सम्मान करते हैं या जो हमारे द्वारा सम्मान दिए जाने योग्य है, उनके सामने हमेशा सिर ढक कर रहना चाहिए। इसलिए पूजा के समय सिर पर और कुछ नहीं तो कम से कम रुमाल ढक लेना चाहिए। इससे मन में भगवान के प्रति जो सम्मान और समर्पण है, उसकी अभिव्यक्ति होती है। दोस्तों, अभी तक आपने जाना कि Hindu सनातन धर्म में सर को ढककर क्यों रखा जाता है, लेकिन सर को ढकने की प्रथा सिर्फ Hindu सनातन धर्म तक ही सीमित नहीं है, बल्कि अन्य धर्मों में भी इस तरह के कई सारे रीति और रिवाज हमें देखने को मिलते हैं। अगर हम सर को ढकने की प्रथा को अलग-अलग धर्मों के दृष्टिकोण से देखें तो ईसाई धर्म में प्रेयर के समय सर को ढकना ज़रूरी बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि जब चर्च में प्रेयर की जाती है तब फरिश्ते वहाँ मौजूद होते हैं, खासकर अगर हम महिलाओं की बात करें तो। इसलिए महिलाओं को चर्च में सर ढककर प्रेयर करने की सलाह दी जाती है या उन्हें ऐसे नियमों को मानना चाहिए। इस्लाम में महिलाओं द्वारा चेहरे और सर आदि को ढककर रखने को कहा गया है। ऐसा करने से वह अपने सम्मान की रक्षा कर पाती हैं, नैतिकता का पालन कर पाती हैं और उन्हें यह सभी तरह की परेशानियों से दूर रखने का भी काम करता है। वहीं अगर हम Muslim पुरुषों की बात करें तो वह भी नमाज के समय अपने सर को ढक कर रखते हैं। इसके पीछे की मान्यता यह है कि पैगंबर हजरत मोहम्मद अपने सर को ढक कर रखा करते थे, इसलिए उनको मानते हुए सभी Muslim अपनी पांच बार की नमाज को अदा करते हुए सर को ढक कर रखते हैं। इसी तरह यहूदी धर्म में भी सर को ढक कर रखने को ईश्वर को सम्मान देने के तौर पर देखा जाता है। वहीं Sikh धर्म में सभी पुरुषों को सर पर पगड़ी बांधना आवश्यक बताया गया है, जो कि अपने स्वयं के सम्मान और गर्व की ओर इशारा करता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने जाना कि सभी धर्मों में सर को ढकने की प्रथाएं आपको किसी न किसी रूप में देखने को मिल जाती हैं, चाहे आप इसे धार्मिक दृष्टिकोण से चाहे आप इसे धार्मिक दृष्टिकोण से जोड़कर देखें या फिर सामाजिक, लेकिन यह बात स्पष्ट है कि यह आपके आत्मसम्मान, गौरव और आपके ईश्वर की ओर प्रेम को दर्शाता है। दोस्तों, हमारे इस वीडियो को बनाना किसी के भी धार्मिक और सामाजिक विचारों को दुख पहुंचाना नहीं है। सभी धर्मों में क्या समानताएं हैं, इस बात को सामने लाना है।
वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ें हमारे चैनल Daivik Guru के साथ ऐसे ही और भी वीडियोस को देखने के लिए। धन्यवाद।